अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। और आज सुबह जैसे ही हम सोकर उठे तो हल्की हल्की सी बारिश हो रही थी, तो हमने सोचा कि अपने दिन को वेस्ट किए बिना हम सुबह ही बाहर चले जाते हैं। और आप सबको पता है कि संडे के दिन हम हमेशा ही आधा दिन बाहर ही गुजारते हैं, घूम फिर कर आते हैं। और सुबह जैसे ही सोकर उठे तो हमने सोचा कि ब्रेकफास्ट बाहर करेंगे और थोड़े से घूम फिर कर हम घर आ जाएंगे। इस तरह से बच्चों की भी आउटिंग हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर बारिश जो है वो ऑलमोस्ट आठ सात आठ महीने के बाद हुई है। और जब इतनी हल्की हल्की सी बारिश हो रही होती है ना तो मौसम इतना प्यारा लगने लगता है। और इस थोड़ी सी बारिश के बाद थोड़ी सी सर्दी बढ़ गई है। और यहाँ का जो वेदर है वो बिल्कुल कराची जैसा है, मतलब सुबह और रात में सर्दी और दिन का जो वेदर होता है ना वो एकदम परफेक्ट होता है। बस घर में अगर आप बैठे हो तो ही आपको सर्दी लग रही है, लेकिन अगर आप बाहर हो तो वेदर बिल्कुल परफेक्ट है। और फाइनली हम पहुंच गए हैं अपने फेवरेट रेस्टोरेंट नोमैड। इनका जो खाना होता है ना वो बहुत ज़्यादा मज़े का होता है। एक तो चाइनीज़ हम सब का फेवरेट और ऊपर से हलाल। और पहले तो डाइनिंग इन्होंने बंद रखी हुई थी, लेकिन अब इन्होंने आउटसाइड डाइनिंग खोल दी है। तो हमने कहा इतना प्यारा मौसम है तो एक अच्छा सा जो है ना फैमिली लंच एंजॉय करते हैं। और अर्ली लंच हम लोगों ने आज कर लिया था, तो हमारी डे की फ़र्स्ट जो मील है वो चाइनीज़ से ही स्टार्ट हुई थी। और मुझे चाइनीज़ बहुत ज़्यादा पसंद है, लाइक मेरा फेवरेट फ़ूड है चाइनीज़, और उसके बाद मैं बिरयानी को पसंद करती हूँ। और सब ने अपनी अपनी पसंद से जो भी बच्चों को पसंद है, हमें, मुझे, अली को जो पसंद है वो हमने अपनी पसंद से ऑर्डर किया। और हम लोग जो है वो अपनी मील एंजॉय कर रहे हैं, साथ में अपने अच्छे से प्यारे से वेदर को एंजॉय करें। तो मैंने कहा प्यारा सा क्लिप लेकर आप लोगों को भी दिखाऊं कि माशाल्लाह कितना अच्छा वेदर हो रहा है। तो वीकेंड के व्लॉग मेरे थोड़े से डिफरेंट होते हैं और वीक डे के सिंपल रूटीन होती है, क्योंकि एक हाउस वाइफ की रूटीन ही यही होती है कि घर को देखना, खाना पीना और ग्रोसरी शॉपिंग्स, तो यही चल रहा होता है। लेकिन जो वीकेंड्स होते हैं उसमें हम लोग फैमिली टाइम स्पेंड करते हैं, फैमिली के साथ बाहर जाते हैं और अच्छा सा डिनर या लंच कुछ भी इंजॉय करते हैं। और एक दिन पहले से ही मैं अली को बोलना शुरू कर देती हूँ कि अब संडे है और खाने पीने की एक्सपेक्टेशंस मत रखिएगा, क्योंकि संडे को मेरा किचन जो है वो बंद होता है। जैसे आप एक छुट्टी डिज़र्व करते हैं तो I guess मैं भी एक छुट्टी डिज़र्व करती हूँ, पूरा हफ्ता काम कर कर एक छुट्टी तो मेरी बनती है। अनलेस अगर बच्चों को खाना पीना हो तो उनके लिए मील प्रेप कर देती हूँ, लेकिन पर्सनली जो हम सोच सोच के खाने पका रहे होते हैं ना पूरे हफ्ते, तो वो चीज़ मैं नहीं करती हूँ। इसीलिए फिर संडे को हम लोग आउटिंग ज़रूर करते हैं, मतलब एक दिन बच्चों के लिए भी जाना ज़रूरी होता है क्योंकि पूरा हफ्ता वो घर पे ही होते हैं। तो अभी हम आ गए थे लॉन्ग बीच और जैसे ही लॉन्ग बीच पहुँचे तो हमें नज़र आई ये पैडल बोर्ड्स। वैसे मुझे पैडल बोर्ड्स करना अच्छी लगती है और अली को रेगुलर बोर्ड्स पसंद है जो ओशन में चल रही होती हैं, मुझे उससे बहुत डर लगता है। तो खैर मेरी वजह से हम लोग बैठ गए पैडल बोर्ड्स, लेकिन जब बैठे तो आप बस मत पूछें कि थोड़ी देर बाद ही टांगों की जो हालत थी मतलब टांगे जो है ना वो जाम हो जाती है, किसी काम की नहीं रहती और हमें भी बहुत ज़्यादा वॉक करनी थी। खैर मुझसे जो है वो अब्दुल अहद ने स्विच कर लिया था, मेरी जगह अब्दुल अहद आके बैठ गया था थोड़ी देर के लिए, क्योंकि बच्चे हैं वो, जब हम भी बच्चे थे तो हमें भी बड़ा शौक़ होता था कि हम पेडल्स करेंगे तो मामा पापा सुकून से जो है ना वो पीछे बैठे होते थे और हम बहन भाई मिलकर जो है वो पेडल्स चला रहे होते थे। और अभी भी यही कि अब्दुल अहद ने मुझसे स्विच कर कर वो उसने शौक़ शौक़ में जो वो पेडल्स चलाना शुरू किया और मैं पीछे आराम से जो है वो बच्चे लेके बैठी हुई थी। तो खैर ये बड़ी मज़े की बोट्स थी और इस तरह से बच्चों के लिए भी ये न्यू एक्सपीरियंस था, उन्होंने भी बड़ा इन्जॉय किया इस चीज़ को। तो बोटिंग से डन होने के बाद अली और बच्चे जो थे वो पियर एंजॉय कर रहे थे और मैं चली गई थी शॉपिंग करने के लिए, क्योंकि लॉन्ग बीच पे गैप की फैक्ट्री आउटलेट है तो जो रेगुलर स्टोर्स होते हैं उसके मुकाबले में थोड़े से कम प्राइस में यहाँ पर कपड़े मिल जाते हैं और गैप की क्वालिटी तो वैसे ही बहुत अच्छी है और माशाल्लाह बढ़ने वाले बच्चे हैं और आगे सर्दियाँ आ रही हैं तो इसीलिए मैंने फिर इनके लिए जैकेट्स वगैरह जो है पजामे वगैरह ख़रीद लिए थे क्योंकि मुझे गैप की क्वालिटी अच्छी लगती है। उसके बाद फिर मैं एच एन एम गई, मैंने वहाँ से अपने लिए बहुत प्यारे एक ड्रेस ख़रीदा, वो मैं आप सबको दिखाऊंगी बहुत जल्द। लेकिन हम जब घर पहुँचे तो जो मैंने लॉन्ड्री की थी लास्ट व्लॉग में आपको दिखाई थी, सबसे पहले तो मैंने कहा कि इसको ठिकाने लगाऊं क्योंकि ये कमरा बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा है। तो बस अभी मैं कपड़े फ़ोल्ड करूँगी और इसी तरह से फिर जो मेरी शाम है वो भी गुज़र जाएगी, क्योंकि जो सर्दियों की शामें होती हैं ना वो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती हैं और गुज़रने का नाम नहीं ले रही होती हैं। मतलब कभी-कभी तो मुझे सर्दियों की शाम जो है वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस लगती है। आप लोगों के साथ ऐसा होता है तो मुझे ज़रूर बताइएगा comment section में। वो पहले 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 की बात थी कि हमें बहुत ज़्यादा ये सर्दियों की रातें रोमांटिक लगती थी और मुझे ऐसा लगता था कि सर्दियाँ मेरी फेवरेट हैं, लेकिन अभी सर्दियों से मुझे बिल्कुल भी मोहब्बत नहीं है, मुझे सबसे ज़्यादा गर्मियाँ अच्छी लगती हैं। और एक तो रात में दस बार मेरी आँख खुल रही होती है कि सुबह हुई हुई हुई, <laughs> लेकिन स्टिल रात ही होती है। और अब थर्टी फर्स्ट से हम एक घंटा और आगे हो जाएंगे तो फिर जो रातें हैं वो चार बजे हो जाएंगी और दिन कहाँ ख़त्म होगा पता भी नहीं चलेगा, वो मैं फिर तब आपको आने वाले वक्तों में बताऊंगी। <laughs> खैर अभी यहाँ पर नेक्स्ट डे मॉर्निंग हो चुकी थी और मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट, क्योंकि पराठे वराठे नहीं थे, फ्रोज़न भी नहीं थे, आटा भी गूंदा हुआ नहीं था, तो मैंने सोचा कि इनका फेवरेट ब्रेकफास्ट बनाती हूँ, all in one French toast. अंडा भी है, दूध भी है, सब कुछ है इसमें और इनका फेवरेट भी है। साथ में मैंने सोचा कि इनको थोड़ा सा योगर्ट दे दूँगी और अगर हुआ तो थोड़ा सा जूस दे दूँगी। तो इनका ब्रेकफास्ट हो गया था रेडी। और और जो हम मदर्स हैं, हमारी जो सुबह होती है वो इसी सोच में गुजर जाती है कि बच्चों को नाश्ते में क्या देना है, हस्बैंड को नाश्ते में क्या देना है, और जो बाकी का दिन है वो हमारा लंच और डिनर की सोचों में गुजर जाता है। तो बस हम पूरा दिन सोचते रहते हैं कि पकाना क्या है और खाना क्या है। खैर यहाँ पर लेफ़्ट ओवर बिरयानी थी रात की, तो मैंने अली को तो यही पैक करके दे दी। तो सबको नाश्ता करवाने के बाद अब बारी आती है मेरी। तो मैं सबसे पहले तो सुबह उठकर पीती हूँ चिया सीड्स निहार मुँह, और ये ऑर्गेनिक है, मैंने टारगेट से ख़रीदे थे।
Um, इसके बेनिफिट्स मैं अभी साइड में लगा दूंगी। ये इसी बॉटल में ही मेंशन थे, तो मैंने सोचा कि जिन्होंने मुझसे पूछा है वो यहाँ पर साइड में देख लें। ये हार्ट के लिए अच्छी है, जॉइंट्स के लिए अच्छी है और वेट लूज़ के करने के लिए अच्छी है। तो बहुत सारे इसके बेनिफिट्स हैं। मैं किस तरह से बनाती हूँ, गर्म पानी में इसको one and half teaspoon add कर देती हूँ और मतलब बहुत एक्स्ट्रा ही गर्म पानी में लेती हूँ और इसको मिक्स करके थोड़ी देर रख देती हूँ, क्योंकि ये जो चिया सीड्स हैं ये स्वेल हो जाते हैं, फूल जाते हैं। जब ये फूल जाते हैं तो फिर मैं इनको पी लेती हूँ। और ये तुख़ मलंगा नहीं है, कुछ लोग समझते हैं तुख़ मलंगा है, कोई तुख़ मलंगा नहीं है ये। आप इसको सर्च कर लीजिएगा। और तुख़ मलंगा जो है वो डिफरेंट है, चिया सीड्स डिफरेंट है। अगर आप जहाँ पे भी रहते हैं हर जगह ये आराम से इजीली मिल जाते हैं। और इसके बेनिफिट्स अगर आप वेट लूज़ करना चाहते हैं ये उसको भी लूज़ करने में हेल्प करता है, लेकिन आपको साथ साथ अपने खाने को भी कंट्रोल करना पड़ेगा। लाइक जब तक आप अपने मुंह पे ज़िप नहीं लगाएंगे आपका वेट कम नहीं होगा, ठीक है। और अब मैं कर रही हूँ वर्कआउट, और एक हफ़्ते बाद मैं वर्कआउट करने लगी हूँ क्योंकि मेरी जो जॉइंट्स हैं ना वो बहुत ज़्यादा दर्द कर रहे थे, क्योंकि तो बीच में मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, तो मैंने सोचा कि मैं अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स करती हूँ, एक हफ़्ते का गैप लेती हूँ और उसके बाद दोबारा से वर्कआउट कंटिन्यू करूँगी। और जब आप एक बार छोड़ के दोबारा से वर्कआउट कंटिन्यू करते हो तो फिर से आपकी जो है वो बोन्स में दर्द होना शुरू हो जाता है। और ये जो दर्द होता है वो ये तीन चार दिन का होता है, फिर ठीक हो जाती है क्योंकि आपकी बॉडी जो है वो यूज़ टू नहीं होती है। और मैंने जो है वो एक नया वर्कआउट स्टार्ट किया है और बहुत ज़्यादा इजी है। जिनको मसला होता है वर्कआउट करने में, जो कहते हैं हम नहीं कर सकते, तो ये वाला जो मैं आजकल कर रही हूँ आप करेंगे तो आपको बहुत इजी लगेगा। मतलब ये घर में ही एक स्टेप वर्कआउट का सिखाती है, एक स्टेप ये फिर आपको वॉकिंग करना सिखाती है। मतलब थर्टी सेकेंड का एक वर्कआउट होता है, फिर थर्टी सेकेंड का एक जो है वो वॉकिंग स्टेप्स होते हैं। तो मुझे बहुत ज़्यादा ईजी लगा। जो लोग अपने वेट लूज़ करने की स्ट्रगल में हैं तो मैं इनका जो लिंक है वो पिन कर दूंगी ताकि आप लोग भी इनको फॉलो कर सकें। अगर आपको इजी लगे तो करें, नहीं लगे तो आप ना करें, लेकिन मुझे इनके स्टेप्स बेहद इजी लगे थे। पहले मैं क्लोइटिंग का कर रही थी, लेकिन काफ़ी लोगों ने बोला कि हमसे नहीं हो रहा क्लोइटिंग, लेकिन अभी मैंने इनका वर्कआउट स्टार्ट किया है तो मुझे बेस्ट लग रहा है और बहुत ईजी स्टेप्स हैं। खैर अभी जो था मैं कमरे को जल्दी से वैक्यूम कर रही हूँ क्योंकि ये कमरा पता नहीं क्यों मैं इग्नोर कर रही होती हूँ। कल रात को मैंने कपड़े फ़ोल्ड किए और वैक्यूम सफाई किए बिना मैं सो गई, लेकिन अभी मैंने सोचा कि मैंने वर्कआउट किया है तो थोड़ा सा स्टेमिना जो है ना, जब आप वर्कआउट करते हो तो आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाती है। तो मैंने यही सोचा कि जल्दी जल्दी से जितनी मेरे अंदर एनर्जी है मैं सारे काम कर लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं डाउन हो जाऊँगी तो कोई काम नहीं होते हैं। तो बस यहाँ पर मेरा वैक्यूम हो चुका है और सफाई भी मैंने पूरी कर दी थी, डस्टिंग वगैरह। तो यहाँ पर पूरा ये कमरा जो है साफ़ सुथरा हो गया है। और अब चलते हैं किचन में क्योंकि अभी खाने की तैयारी करनी बाकी है। तो आज मैंने यही सोचा था कि दाल या फिर सब्ज़ी में से एक चीज़ बनाऊंगी। सब्ज़ी में से मेरे पास रखे हुए हैं करेले, और अली को करेले बिल्कुल भी नहीं पसंद है, तो फिर मैंने सोचा कि मैं उनका लीस्ट फेवरेट खाना बनाती हूँ जो कि है काली दाल। ये भी उनको बिल्कुल भी नहीं पसंद, लेकिन अगर कले करेले और काली दाल के बीच में मैं उनको कुछ पिक करना पड़े तो वो ऑब्वियसली दाल पिक करेंगे। तो मैंने कहा चलो मैं काली दाल बनाती हूँ।
और ये दोनों ही जो है ना करेले और दाल मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट है। मतलब सब्ज़ी किसी भी तरह की हो जाए या फिर दाल किसी भी तरह की हो जाए ना, मुझे बहुत अच्छी लगती है। आ, मैं बिल्कुल भी नखरे नहीं करती हूँ। और आज पहले ही बार ऐसा हुआ है कि मैंने अपनी पसंद से अपना फेवरेट कुछ आ, खाना बनाया है अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, क्योंकि हमेशा तो मैं आ, बच्चों की या फिर अली की ही मर्ज़ी देख रही होती कि उनको जो पसंद है मैं वही बनाऊँगी। लेकिन आज मैंने कहा नहीं, बहुत हो गई इनकी मर्ज़ी, अब मेरी भी कुछ फीलिंग्स हैं। तो आज मैंने अपनी ही पसंद का खाना बनाया है और फिर भी वो नाना करते हुए खा ही लेते हैं, मुझे पता है। साथ में उनको चावल मिल जाए ना तो चावल हो तो मतलब उनकी जो लाइफ है वो बहुत ज़्यादा इजी हो गई है। तो मैंने यही सोचा कि दाल और रोटियां और चावल बन जाएंगे। तो साथ साथ मैं धो रही हूँ कंफर्टर्स, क्योंकि ज़रा सी बारिश हुई नहीं तो थोड़ी सी सर्दी आ गई है, रात तो ठंडी हो गई है। तो मैंने कहा कि जो कंफर्टर्स विंटर्स के हैं वो मैं निकाल कर धो देती हूँ ताकि ये भी आराम से टाइम पे ड्राई हो जाएँ। और साथ साथ मैं दाल भी पका रही हूँ। तो मेरी दाल की जो रेसिपीज़ हैं वो मेरे चैनल पे हैं और अगर किसी को लिंक चाहिए होगा मैं कमेंट्स में ही पिन कर दूँगी ताकि जो लोग बनाना चाहते हैं तो उनको ढूंढने में आसानी रहे। और जो गुड न्यूज़ है वो ये है कि माशाल्लाह अब नवंबर आ गया है और नवंबर में जो है वो अब गिव अवे आएगा, क्योंकि एवरी मंथ मैं गिव अवे रखती हूँ। जो जिन्होंने मेरे चैनल को न्यूली सब्सक्राइब किया है तो गिव अवे जो है वो कैश प्राइज़ होता है और मैं इंस्टाग्राम में या यूट्यूब में कहीं भी गिव अवे रख देती हूँ और कोई भी रैंडम पर्सनस जो है वो विनर्स होते हैं। मुझे कोई भी इस चीज़ से फ़ायदा नहीं होता क्योंकि हमेशा लोग यही बोलते हैं कि आप जो है वो अपने फॉलोअर बढ़ाने के लिए या फिर सब्सक्राइबर्स बढ़ाने के लिए जो है वो गिव अवे रखती हैं। मैं चाहूँ तो अपने पैसे अपने पास सेव भी कर सकती हूँ, इससे मुझे ज़्यादा फ़ायदा होगा, मुझे क्या फॉलोअर्स और सब्सक्राइबर्स से फ़ायदा होगा। तो इस तरह की सोच जो रखते हैं मैं उनको फिर कोई जवाब देना भी पसंद नहीं करती हूँ। और इस प्लेटफॉर्म ने जो भी मुझे थोड़ा बहुत मिलता है तो मैं चाहती हूँ कि मैं वो आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ, क्योंकि आप लोग डिज़र्विंग है, आप लोग मेरे देखने वाले हैं। और काफ़ी लोग मुझसे हेल्प का भी जब बोलते हैं तो मैं कहती हूँ कि यही एक अच्छा तरीका है कि मैं गिव अवे रख दूँ और इस बहाने जो है वो आप लोगों को गिव अवे मिल जाए और आपकी जितनी भी ज़रूरतें हैं उससे थोड़ी बहुत पूरी हो जाए। बाकी जो है अल्लाह ताला दिलों के हाथ जानते हैं, वो नीयत को जानते हैं और बस इसी तरह ही वो मुझे शायद ज़रिया बनाते हैं लोगों की मदद करने का। और सबसे बड़ा तो प्लेटफॉर्म यूट्यूब ही है कि मैं आप लोगों की मदद कर देती हूँ जितना मुझसे होता है उतना। और इंशाल्लाह इस बार भी चार या पांच विनर्स होंगे और जितनी भी और डिटेल्स होंगी वो नेक्स्ट व्लॉग में मैं आप लोगों को और भी शेयर कर दूँगी कि कब होगा, कैसे होगा, कहाँ अनाउंस करूँगी, यूट्यूब में होगा या इंस्टाग्राम में होगा, तो वो सब डिटेल नेक्स्ट व्लॉग में। अब यहाँ पर दाल मेरी रेडी हो चुकी है और बहुत ज़्यादा मज़े की दाल बनती है। और काली दाल किस किस की फेवरेट है वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। और जाते जाते मेरी एक बहुत प्यारी फ्रेंड अनीका ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि उनके लिए औलाद की दुआ करवा दूं, तो आप लोग प्लीज़ उनके लिए ज़रूर दुआ करिएगा। और जितनी भी लड़कियां औलाद की नेमत से महरूम हैं अल्लाह ताला उन सब की गोद को जल्दी से भरे, आमीन सुम आमीन। तो आप लोग भी उनके लिए ज़रूर दुआ करिएगा और क्या पता किसी की भी आमीन लग जाए, किसी की भी जो है वो दुआ कबूल हो जाए।
तो यहाँ तक था आज का मेरा व्लॉग। आई होप कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर मेरा व्लॉग ज़रा सा अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। अपना रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल और मैं मिलूँगी बहुत जल्दी एक नए व्लॉग के साथ। Thank you all so much for watching. Bye, अल्लाह हाफिज़।